मुंबाई के कांदी वली पुलीस ने घर में काम करने वाले एक नोकर को गिरफतार किया है जो अपने साथी के साथ मिलकर घर में रखे सोने और चांदी के कहने चुरा कर भाग गया था पुलीस ने एक आरोपी को यूपी के गोंडा से गिरफतार किया है पकड़े गए आरोपी पर पंजाब के मुख्यमंत्री के बंगले में भी चोरी करने का आरोप है पुलीस ने उसके पास से तेरा लाग कीमत के गहने जब्त कर लिये हैं दूसरे आरोपी की तलास पुलीस कर रही है गोरतलभे की कांदिवली पुलीस टेशन की हद में गौरफ पैलस मोदी रोड के पास रहने वाले गौरफ केतन सा ने पुलीस को शिकायत दी थी कि उसके फ्लेट में नोकर का काम करने वाला राम कुमार अमरनाथ एक जनवरी से 23 जनवरी तक काम पर आया था उसके बाद वो वापस नहीं लोटा जब शाह परिवार ने अपने घर के लौकर और घर में रखे सोने देखने गए तो सब गायब था शाह ने पुलीस को बताया कि उसके घर से 17 लाह कीमत के सोने और चांदी के कहने गायब है पुलीस ने शाह को नोकर राम कुमार द्वारा दिये गे दस्तावेच के आधार पर जाच की तो पता चला कि दस्तावेच फरजी है कांदीवली पुलीस टेशन के सीनियर पियाई तीन कर जाथा और पियसाई सूरेकांत पवार और उनकी टीम ने सत्यवान जगदाले अनील जयतापकर राउत दादा सहब घोड के स्रीकान तावडे ने मिलकर उनकी तकनीकी यंत्रणा के तहत उत्तर प्रदेश के गोंडा इलाके से एक आरोपी जवाहर मंगनू पांडे को चौदा मार्च को रामपूर गोंडा से गिरफतार कर लिया है आरोपी के पास से तेरा लाग कीमत के गहने जब्त कर लिये हैं कांदीवली सीनियर पियाई दिनकर जाधव ने बताया कि शाह के घर में नौकर और उसके साथ ही जवाहर ने मिलकर चोरी को अंजाम दिया था चोरी के गहने एक सोनार की दुकान पर गिरिवी रखकर पैसे ले लिये थे फिलहाल पुलीस ने तेरा लाग के गहने जब्त कर लिये हैं और दूसरे आरोपी के तलास कर रही है जास में पता चला की पकड़े गए आरोपी के ओपर पंजाब के मुख्यमंत्री के बंगले में भी चोरी के आरोप लगे हैं यह लोग मुंबई के कई अलग अलग हाई प्रोफाइल सोसाइटी में नौकर का काम कर चुके हैं इनका मोर्स अप्रेंडस है कि जिस फ्लैट में जादा स के इस रजिस्टर हुआ था 23 जनवरी 2022 को सियर नंबर है अड़ती सब लिग बावीस 381 आइपीसी इसकी ब्रीप में मालूमात ऐसी है कि कांदिवली के रहने वाले कुटुम्बिया है शाह कुटुम्बिया उन्होंने घर में नोकर रखा था जिसका नाम रामकुमार अमरनत उसने यह नाम बताया था तकरीबन 23 दिन उसने घर में काम किया एक जनवरी से लेकर तेई जनवर तक और तेई जनवरी को वो और उसका एक साथी दोनों ने मिलके उनके घर के जो पहला माला है उसमें उनके जो माताजी है उनके जेवरा थे वो कबर से चूरी करके भाग ग गर का सामानास्ते वेस्ते देखने के बहुत घरवालों को ये बाद मालूम पड़ी। उन्होंने पुली सेशन में इसके बारे में कंप्लेंट डाखिल की थी। इस पे 17 लाक रुपे के सोने और डाइमंड्स और चांदी के जवरत चोरी हो गए थे। इसमें जो नोकर था उसका मोबाइल नंबर पुलीस को मिला था। पासकर पवार और उनकी एक टीम का गठन किया गया। आरोपींग का ट्रेज जो है गोंडा जिल्ले से आ रहा था उतर बदेश के। ये टीम ने लगातर वहां 30-35 दिन तहिकीकात करके आखिर में उसमें से एक आरोपींग को एरस किया है। इसके पहले के पकड़ा गया है उसका नाम है जवाहर मगनू पांडे बच्छू। इसका लुधियाना पंजाब में दो केसेस है इसके पहले के एक केस है 395 IPC की और दूसरा जो है वह भी नोकर चोरी का ही केस है। बताए जारे कि सारूपी ने एक सियम के घर पर भी चोरी की थी। उस बारे में आप लोग भी मालूमत ले रहे हैं। झाल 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 झाल